हेलो नमस्कार, मैं साकेत, आप देख रहे हो Heatme05। आज हम बात करेंगे Secured loan के बारे में। Secured loan होता क्या है? अगर Secured loan की हम पेमेंट नहीं करें तो हम पे क्या क्या लीगल एक्शन लिए जा सकते हैं, हमारे लीगल राइट्स क्या है, कैसे हम एक Secured loan को क्लोज करा सकते हैं। इस पेंडेमिक के बाद लोगों के पास इतने पैसे नहीं हैं कि वो अपने ईएमआई की पेमेंट करें, तो बैंक और एनबीएफसी कंटिन्यू कंटिन्यू आपको लीगल नोटिस सर्व कर रहे हैं। अगर आप अपने लोन ईएमआई की पेमेंट नहीं करोगे तो आपकी प्रॉपर्टी को बेच के बैंक अपने पैसे की वसूली करेगा। तो इससे बचा कैसे जाए, इस वीडियो में हम लोग डिटेल में बात करेंगे। सबसे पहले समझते हैं कि एक Secured loan होता क्या है। ऐसा कोई भी लोन जिसके साथ एक दूसरा प्रॉपर्टी अटैच हो, जिसमें आपका मकान, दुकान, जगह, जमीन, सोना, चांदी कुछ भी इन्वॉल्व हो सकता है। मान लीजिए आपने किसी प्रॉपर्टी के नाम पे लोन लिया है या किसी प्रॉपर्टी को खरीदने के लिए लोन लिया है, तो इन दोनों केसों में आपके लोन के साथ एक प्रॉपर्टी इन्वॉल्व है। अगर भविष्य में आप उस लोन ईएमआई की पेमेंट नहीं करते तो बैंक सिंपली उस प्रॉपर्टी को बेच के अपने पैसे की वसूली कर लेगा। इस पेंडेमिक के बाद किसी के पास पैसे नहीं है। जो जॉब कर रहे हैं वो 50% प्रॉफिट पे जॉब कर रहे हैं। ये पॉसिबल ही नहीं हो पाता कि अपने लोन ईएमआई की पेमेंट करें या अपने घर को चलाएं। ऊपर से बैंक और एनबीएफसी कंपनी ने आपके लोन को Npa में कन्वर्ट कर दिया होगा और बैंक और एनबीएफसी कंपनी से कंटिन्यू आपको लीगल नोटिस आ रहा होगा सरफेसी एक्ट का। सर अगर आप अपने लोन ईएमआई की पेमेंट नहीं करो तो आपके मकान और दुकान को बेच के बैंक अपने पैसे की वसूली करेगा। तो क्या अगर आप अपनी प्रॉपर्टी को नहीं दोगे तो बैंकों के पास राइट है कि आप पे लीगल एक्शन लिया जा सकता है? बिल्कुल राइट है। अगर आप अपने लोन ईएमआई की पेमेंट कर सकते हो तो कर दीजिए, अगर अपने लोन ईएमआई की पेमेंट नहीं करोगे तो बैंकों के पास राइट है कि आप पे लीगल एक्शन लिया जा सकता है और आपके मकान दुकान को भी बेचा जा सकता है। इसका उपाय क्या है? सबसे पहले आपको आर्बिट्रेटर 90 दिन के बाद आपको इन्फॉर्म करेगा कि बैंक में आने के लिए वो आपसे बात करना चाहेगा। आर्बिट्रेटर क्या होता है? जब आप कोई भी लोन ईएमआई की पेमेंट 90 दिनों तक नहीं करते तो आपका लोन अकाउंट Npa में कन्वर्ट हो जाता है। वो जो आर्बिट्रेटर होता है आपको बुलाता है बैंक में, वो आपसे बात करना चाहता है कि सर अपने लोन ईएमआई की पेमेंट कर दो, अन्यथा हमको आपके प्रॉपर्टी को बेच के पैसे निकालने पड़ेंगे। यहाँ पे आपको तीन महीने का समय दिया जाता है। सबसे पहले नोटिस में आपको दो महीने का समय दिया जाता है, उसके बाद आपको एक और बार और एक महीने का समय दिया जाता है। तो इतना समय काफ़ी होगा और आपके पास अगर अभी पैसे नहीं है तो तीन महीने का समय आपको दिया जाएगा। ये आपकी राइट्स है, आर्बिट्रेटर आपको बुलाएंगे, आप खुद से भी जाके नब्बे दिनों के बाद बैंक में बात कर सकते हो। अगर आप अभी तक सोच रहे थे कि आप बैंक को इग्नोर करोगे, लीगल नोटिस को इग्नोर करोगे, तो ये गलती बिल्कुल मत कीजिएगा। आप अपने बैंक में जाइए, उनसे बात कीजिए, क्योंकि बैंकों के पास पूरा राइट है कि आपके प्रॉपर्टी को बेच के अपने पैसे की वसूली करें। अब बात होता है कि अपने लोन को कैसे क्लोज करा सकते हैं। अगर हम अपने लोन को क्लोज नहीं कराए तो कंटिन्यू हमारा सिविल इंपैक्ट हो रहा है, हमारे सिविल को ख़राब किया जा रहा है और फ्यूचर में भी हमको लोन नहीं मिलेगा। यहाँ बहुत सारे लोगों का सवाल था कि क्या उनको जेल भी जाना पड़ सकता है। किसी भी Secured loan में किसी को जेल जाना नहीं पड़ता, क्योंकि जब आप अपने लोन ईएमआई की पेमेंट नहीं कर पाते तो बैंक आपके प्रॉपर्टी को बेच के अपने पैसे की वसूली कर लेता है। तो यहाँ पे जेल जाने का कोई सवाल होता ही नहीं है। यहाँ पे सरफेसी एक्ट लगता है, जिसके तहत अगर आप अपने लोन ईएमआई की पेमेंट नहीं कर पाओ तो उस प्रॉपर्टी को नीलाम करके बैंक अपने पैसे की वसूली करता है।
अगर आपको किसी भी तरह का कोई भी लीगल नोटिस आ रहा है तो डरे नहीं, बैंक और एनबीएफसी कंपनी में बात करें। अगर आपके पास पैसा इन द फ्यूचर आपके पास पैसा आने वाला है तो उसकी पेमेंट करें, उस प्रॉपर्टी को होल्ड करें, अन्यथा उस प्रॉपर्टी को जाने दें, क्योंकि प्रॉपर्टी आपका फिर भी चला जाएगा, साथ में बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट आप पे लद जाएगा, आप उसकी पेमेंट नहीं कर पाओगे इन द फ्यूचर. इस पेंडेमिक में लोगों के पास पैसा नहीं, क्योंकि आपके पास पैसा आज नहीं है, शायद कल भी ना आए। अगर कल पैसा आए तभी इस प्रॉपर्टी को होल्ड कीजिएगा, अन्यथा उस प्रॉपर्टी को जाने दीजिएगा।